अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नीट यूजी 2024 के बारे में, यानी कि जम्मू कश्मीर में नीट की प्रोसेस किस तरह से होती है, सिलेबस इस बार नीट 2024 का क्या रहने वाला है और जम्मू कश्मीर का जो प्रोसीजर होता है नीट का वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है as compare to other states, other union territories. तो इस वीडियो में मैं आपको सारा कुछ डिटेल में बताऊँगा किस तरह से आपको फॉर्म भरना होता है, क्या प्रोसीजर आपको करना होता है, कब कैटेगरी आपको अपलोड करनी होती है, सारा का सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और व्हाट्सएप या टेलीग्राम ग्रुप भी हमारा ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते और देख लेते हैं यहाँ पे नीट यूजी 2024 के बारे में। तो देखिए नीट यूजी की आपको एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया पता होगा और नया जो एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया आया है वो भी आप लोगों ने ऑलरेडी देखा होगा, उस पर हम ज़्यादा बात यहाँ पर करने वाले नहीं। हम बात करेंगे सबसे पहले सिलेबस के बारे में। तो देखिए नीट यूजी का जो दो हज़ार चौबीस का सिलेबस है वो ऑलरेडी जो है वो रिलीज़ हो चुका है, वो आपका नए सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपका नीट का पेपर आ जाएगा, यानी कि जो यूनिट्स या जो चैप्टर्स ए आई इसने एन सी ई आर टी ने रेशनलाइज किए हैं वो आपको नीट में नहीं आएंगे। नया सिलेबस जो उन्होंने रिलीज़ किया उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों का पेपर 2024 का आने वाला है। अब उस सिलेबस और उस नोटिफिकेशन की मैं आपको डायरेक्टली लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप वहाँ से जाके सिलेबस का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जाके आप सिलेबस का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद आप उसमें marks wise, chapter wise distribution of marks भी वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो सर पेपर आपका जो है वो नए सिलेबस का ही हिसाब से यहाँ पे आ जाएगा। मई में आपका एग्जाम होता वो भी आप लोगों को पता है। अब जम्मू कश्मीर की प्रोसेस होती है वो किस तरह से होती है, देखिए आपके जब मार्च या अप्रैल में फॉर्म आ जाएंगे, मार्च में ही वैसे आपके फॉर्म आ जाएंगे, तो आपके जब फॉर्म आ जाएंगे तो आपने अपना फॉर्म सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद फिर डायरेक्टली आपको नीट का एंट्रेंस दे देना है। एंट्रेंस देने के बाद उसके बाद आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद आप लोगों की जो प्रोसेस होती है वो फिर बोपी के थ्रू होती है, ठीक, यानी कि जो काउंसलिंग वगैरह जो एडमिशन्स का प्रोसीजर होता है वो JKBOPEE के थ्रू होता है, यानी कि Jammu and Kashmir board of professional entrance examination जो JKBOPEE हमारा है उसी के थ्रू आप लोगों का सारा का सारा प्रोसीजर, फिर काउंसलिंग हो या अदर जो भी प्रोसेस होती है एडमिशन्स की वो उसी के थ्रू यहाँ पे होती है। वन थाउजेंड के आसपास सीट्स यहाँ पे हमारे पास होती हैं। उसके बाद क्या होगा, जब आपका रिजल्ट एनटीए डिक्लेयर करेगी उसके बाद फिर जम्मू कश्मीर की जो हमारी कंडक्टिंग बॉडी JKBOPEE है वो भी आप लोगों का लिस्ट जारी करेगी किस किस कैंडिडेट ने अप्लाई किया। उसके बाद आपको फिर स्टेट काउंसलिंग के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। 85% सीट्स आपको स्टेट के लिए रिजर्व रहती हैं और 15% पूरे all over India, all India quota में यहाँ पे रिजर्व रहती हैं। तो 85% सीट्स जो हमारी यूनियन टेरिटरी की हैं उसके लिए आपको फिर से बोपी की रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी, ठीक। रजिस्ट्रेशन आपने करी, उस रजिस्ट्रेशन में आपको अपनी कैटेगरी अपलोड करनी पड़ेगी, यानी कि आर बी ए है, किसी की एस सी है, किसी की एस टी है, किसी की जे के पी एम है, ये जो भी कैटेगरी आपकी होती है वो आपको उस टाइम अपलोड करनी पड़ेगी, ठीक। जब आप अभी नीट की रजिस्ट्रेशन कर लोगे ना एग्जाम के लिए एनटीए की वेबसाइट पे, वहाँ पे आपको आर बी ए या जे के पी एम।
या ओएससी वगैरह जो कैटेगरीज है उनका ऑप्शन नहीं होगा। आप वहाँ पे सिंपली ओपन मेरिट में सबमिट कर दो, कर देना फॉर्म। उसके बाद जब हमारी बोपी आपको जो है रजिस्ट्रेशन की डेट करेगी, एक्टिवेट कर लेगी, लिंक एक्टिवेट करेगी, आपको तीन से चार दिन का टाइम आपको दिया जाएगा रजिस्ट्रेशन के लिए। उस टाइम आपको जो हमारी स्टेट की कैटेगरी सर्टिफिकेट्स होती है, जैसे हमारी आरबीए होती है या जेकेपीएम होती है या पीएसपी होती है, इन ये सब कैटेगरीज आपको उस टाइम अपलोड करनी पड़ेंगी। आपने अपलोड कर दी अपनी कैटेगरी, उसके बाद फिर JKBOPEE आपकी फिर से एक रैंक लिस्ट तैयार करेगी, जो आपका नीट के स्कोर के बेस पर लिस्ट तैयार करेगी कि किस किस कैंडिडेट ने स्टेट कोटा में अप्लाई किया है, ठीक है। आपकी लिस्ट आ जाएगी, आपका स्कोर उसमें मेंशन होगा। उसके बाद आपको फिर काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। काउंसलिंग आपकी वैसे ऑनलाइन ही होती है। काउंसलिंग में आपको वन थाउजेंड फ़ी पे करना पड़ता है, ठीक। काउंसलिंग के लिए वन थाउजेंड फ़ी लगेगा। उसमें आपने अपनी प्रेफरेंसेस वगैरह देनी होती है कि बीडीएस करना है आपको या एमबीबीएस करना है, वो आपको वो आपने रख दी। याद रखिए, अगर आप नीट का नीट का एंट्रेंस देने वाले हैं, एमबीबीएस और बीडीएस की आपको सेपरेट काउंसलिंग होगी, मतलब एक बार काउंसलिंग होगी। उसके बाद आयुष कोर्स जिसमें हमारा B M S, B U M S आता है और बीपीटी कोर्सेज आता है, ठीक। इन तीन कोर्सेज की आपको अलग से काउंसलिंग होती है, ठीक। दोनों की सेपरेट सेपरेट काउंसलिंग होगी। पहले होगी आपकी एमबीबीएस और बीडीएस की काउंसलिंग, उसके बाद दूसरी बार आपको होगी आयुष कोर्सेज की काउंसलिंग, यानी कि B M S, B U M S और बी पी टी कोर्सेज का, ठीक। इन सब कोर्सेज का आपको सेपरेट काउंसलिंग होगी, ठीक। आप दोनों के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको इसमें एम बी बी एस या बी डी एस में सीट नहीं मिली तो, ठीक। तो काउंसलिंग आप कर लोगे, अपने प्रेफरेंसेस इंडिकेट कर लोगे, उसके बाद फिर आपको लिस्ट आ जाएगी, आपको फिर जाके अपने एडमिशन्स वगैरह करने। काफ़ी सिंपल प्रोसेस होती है। मैंने आपको दो तीन स्टेप्स में सारा का सारा प्रोसीजर समझा दिया नीट का। बस इसमें कैटेगरी का मसला हमारा होता है, जब हम एन टी ए की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करते हैं उस टाइम कैटेगरी जो स्टेट की कैटेगरी सर्टिफिकेट्स होती है उनका ऑप्शन नहीं होता है, लेकिन जब आप बोपी की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कर लोगे आपको उस टाइम वो सारी कैटेगरी की सर्टिफिकेट्स डालनी पड़ती है। इसमें काफ़ी डाउट स्टूडेंट्स के होते हैं, इसलिए मैंने भी इस वीडियो में एक दो बार आपको ये कैटेगरी की बात बताई। तो अभी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। स्टिल अगर कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन है मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी किसी अदर टॉपिक पर वीडियो चाहिए आप मुझे बता सकते हैं। सिलेबस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाके वहाँ से चेकआउट कर लीजिए।